भारतीय जनता पार्टी और NDA के नेताओं को तो अब कुछ करने के लिए है नहीं, मुद्दे नहीं है। जनता के बीच से विश्वास इनका खो गया है। आप बताइए कि जिस प्रकार से कर्नाटक से सारा प्रयत्न करने के बाद आज कर्नाटक से जिन्हें हार हुई तो देश तो उसी दिशा पर चल चुकी है। इस लोकतंत्र को कैसे बचावे? जिस प्रकार से NDA और भाजपा के नेताओं ने इस देश के महान जनता से जो इन्होंने वादा किया था, चाहे रोजगार देने की बात हो, नौजवानों को दो करोड़ नौकरी देने की बात हो, पलायन रोकने की बात हो, कल कारखाने खोलने की बात हो, बिहार को विशेष दर्जा देने की बात हो, बिहार में हॉस्पिटल खोलने की बात हो, कई तरह के उन्होंने वादे किए और इस वादे को जब उन्होंने नहीं पूरा किए तो बिहार और देश के नौजवान किसान पूरी तरह से आक्रोशित हैं। जनता एकजुट है और एकजुट होके तमाम बिहार और देश की जनता भाजपा और NDA को भगाने का काम करेंगे और बिहार में 40 के 40 विपक्षी एकता से mahagathbandhan किया, 40 सीट लोकसभा से बिहार से जीतने का काम होगा। तो NDA के माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में बैठक हो रही और बिहार में क्या हो रहा है, उनके जो पार्टनर है और उनके चाचा भतीजा जो उनके पार्टनर है वो आपस में नूरा कुश्ती लड़ रहे हैं। तो अब तो निश्चित रूप से देखने को मिलेगा कि जिस प्रकार से NDA में घमासान हो रहा है, आपस में लोग लड़ रहे हैं और ताश के पत्ते की तरह बिखरेंगे, चुनाव के आते आते ताश के पत्ते की तरह बिखरेंगे।
आज और कल विपक्षी एकता को लेकर बेंगलोर में बैठक होनी है, इसको लेकर चर्चाएं करेंगे। हमारे साथ बात करने के लिए राजद विधायक रणविजय साहू है। रणविजय जी, आज और कल बैठक होनी है, बैठक को लेकर क्या तैयारी है?
देखिए, पूरे देश के तमाम विपक्षी एकता का बैठक का आज और कल बंगलोर में होने जा रहा है। और चूंकि सवाल है देश में कि हम संविधान की रक्षा कैसे करें, संविधान को हम कैसे बचावें, इस लोकतंत्र को कैसे बचावें, जिस प्रकार से NDA और भाजपा के नेताओं ने इस देश के महान जनता से जो इन्होंने वादा किया था, चाहे रोजगार देने की बात हो, नौजवानों को दो करोड़ नौकरी देने की बात हो, पलायन रोकने की बात हो, कल कारखाने खोलने की बात हो, बिहार को विशेष दर्जा देने की बात हो, बिहार में हॉस्पिटल खोलने की बात हो, कई तरह के उन्होंने वादे किए और इस वादे को जब उन्होंने नहीं पूरा किए तो बिहार और देश के नौजवान किसान पूरी तरह से आक्रोशित हैं और विपक्षी एकता पूरे देश के। अब तो हम केजरीवाल साहब का भी बहुत स्वागत करते हैं कि पूरी तरह से सारे विपक्ष, सवाल एक ही है कि देश को बचाना है, इस लोकतंत्र को बचाना है और सारे लोग एकजुट हो रहे हैं। हमें लगता है कि आने वाला जो 2024 है, जनता समय पर जवाब देती है और जनता एकजुट है और एकजुट होके तमाम बिहार और देश की जनता भाजपा और NDA को भगाने का काम करेंगे और बिहार में 40 के 40 विपक्षी एकता से mahagathbandhan किया, 40 सीट लोकसभा से बिहार से जीतने का काम होगा।
बिहार में बैठक हुई थी तो लगातार यह बीजेपी वाले सवाल खड़ा कर रहे थे कि ये पार्टी चल रही है, नाश्ता पार्टी हो रहा है। अब जाकर फिर से भाजपा के लोग कह रहे हैं वहां भी बस नाश्ता किया जाएगा, कोई बैठक वैठक नहीं होने वाली।
आप देखिए, भारतीय जनता पार्टी और NDA के नेताओं को तो अब कुछ करने के लिए है नहीं, मुद्दे नहीं है। जनता के बीच से विश्वास इनका खो गया है। अब बताइए कि जिस प्रकार से कर्नाटक से सारा प्रयत्न करने के बाद आज कर्नाटक से जिन्हें हार हुई, तो देश तो उसी दिशा पर चल चुकी है। असलियत यही है कि जनता से उखड़ चुके हैं और जनता इनके वादों से ऊब चुकी है। अब जनता 2024 में इन तमाम लोगों को, NDA के तमाम लोगों के जो भी गठबंधन में, सबको खदेड़ने का काम करेंगे और भाजपा के इस देश से सफाया होगा और विपक्षी एकता का आगाज होगा, देश आगे बढ़ेगा, बिहार आगे बढ़ेगा।
NDA को मजबूत करने के लिए नरेंद्र मोदी कल बैठक करने जा रहे हैं दिल्ली में। कल बड़ी बैठक होनी है, कई बिहार के बड़े नेता भी शामिल होंगे।
अब NDA के माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में बैठक हो रही है और बिहार में क्या हो रहा है, उनके जो पार्टनर हैं और उनके चाचा भतीजा जो उनके पार्टनर है वो आपस में नूरा कुश्ती लड़ रहे हैं। तो अब तो निश्चित रूप से देखने को मिलेगा कि जिस प्रकार से NDA में घमासान हो रहा है, आपस में लोग लड़ रहे हैं और ताश के पत्ते की तरह बिखरेंगे, चुनाव के आते आते ताश के पत्ते की तरह बिखरेंगे और पूरी विपक्षी एकजुट होकर भाजपा को खदेड़ने का काम करेगी।
देखा जाए तो सीट बंटवारे को लेकर पेच फंसा हुआ नजर आ रहा है। चिराग पासवान बैठक को लेकर कुछ भी क्लियर नहीं कर रहे हैं।
निश्चित तौर पे चिराग पासवान जी हो या माननीय पशुपतिनाथ पारस साहब हो, तो ये लोग जो आपस में ही लड़ रहे हैं, NDA के पार्ट है, NDA के पार्टनर है, तो भाजपा के नेताओं को जवाब देना चाहिए कि उनके गठबंधन में सब कुछ ठीक-ठाक नहीं चल रहा है, आपस में नूरा कुश्ती हो रही है। तो जनता इन मजाक को, इन नौटंकी को देख रही है, इस सब का सफाया होने वाला है।
तो देखिए, सबका सफाया होने वाला है, जनता इन लोगों को देख रही है। क्या कुछ कहे थे रणविजय साहू, राजद विधायक, आपने सुना है, जमकर निशाना साध रहे थे बीजेपी पर। तो वहीं रणविजय साहू ने यह साफ कहा है कि विपक्षों की बैठक होनी है और यह बैठक कहीं ना कहीं देखने लायक होगी। आने वाले 24 में विपक्ष का जिस तरीके से बैठक हो रहा है, इसको देखते हुए पूरे देश से बीजेपी का सफाया होगा। और भी तमाम खबरों के लिए एनबीसी 24 के साथ बने रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।